नमस्कार, कमोडिटी वीकली आउटलुक में आपका स्वागत है। सबसे पहले अगर हम नॉन agri कमोडिटी की बात करें तो पिछला हफ्ता काफ़ी इंपॉर्टेंट रहा है। खास करके अगर हम बुलियन की बात करें तो काफ़ी मिक्स व्यू बुलियन में हमने बनते हुए देखा। जहां फेड की मीट के बाद हमने कंटिन्यू देखा कि gold में गिरावट थी, वहीं चांदी के अंदर हमने जो अच्छी खासी तेजी थी वो पूरे हफ्ते में गंवाते हुए देखी। बुलडेक्स के अंदर हमने 0.29% से मार्केट को गेन होते हुए देखा, जो दर्शाता है कि लोअर लेवल पे फ्रेश बाइंग दिखा रही है। वहीं अगर हम एनर्जी पैक की बात करें तो एनर्जी पैक के अंदर हमने ओवरऑल दो से ढाई परसेंट की एमसीएक्स एनर्जी डेक्स में तेजी देखी, जिसका मतलब हम अगर crude की बात करें तो जहाँ पे साढ़े पाँच परसेंट की तेजी आई, बट नेचुरल गैस में जो अच्छी खासी तेजी थी वो नेचुरल गैस गंवाता हुआ दिखाई दिया और साढ़े तीन सौ पे क्लोज हुआ। पूरे बेस मेटल की बात करें तो एमसीएक्स मेटल इंडेक्स डेढ़ परसेंट की तेजी के साथ बंद हुआ। पूरे बेस मेटल के अंदर सबसे ज़्यादा आउट परफॉर्मिंग जो रहा वो था निकल और लेड में हमने गिरावट देखी। इंडिविजुअल कमोडिटी की बात करें तो सोने में हमने देखा एक तरफ जियोपॉलिटिकल टेंशन, ग्लोबल मार्केट के जो नंबर्स है वो खराब आने की वजह से gold को सपोर्ट भी मिल रहा है, बट मल्टीपल ऑफ टाइम हमने देखा प्राइसेस 48,200 के ऊपर सस्टेन नहीं कर पा रहा है। तो जब तक प्राइसेस 48,200 के ऊपर नहीं निकलता है, नई तेजी के लिए थोड़ा सा विराम लग सकता है, जो 47,500 से 48,200 के बीच में रहेगा। ओवरऑल बाय ऑन ड्रॉप, क्योंकि जिस ढंग से इन्फ्लेशन बढ़ा हुआ, नो डाउट इंटरेस्ट रेट बढ़ने की वजह से थोड़ा अनसर्टेनिटी है, बट इंटरनेशनल में आप देखिए 1820 का लेवल अगर ब्रीच हो जाता है तो एक अच्छी खासी तेजी हम gold में देख पाएंगे। तो रेंज में रहेगा, 48,200 के ऊपर 48,500 के टारगेट के लिए लिया जा सकता है। चांदी के अंदर 60,000 का इंपॉर्टेंट साइकोलॉजिकल लेवल बना हुआ है, नई तेजी के लिए बासठ पाँच सौ का लेवल तोड़कर होल्ड करना काफी इंपॉर्टेंट है। अदरवाइज प्राइजेस 59,500 से लेकर इकसठ पाँच सौ के बीच में ट्रेड करेगी। अगर हम एनर्जी पैक की बात करें तो crude में ओपेक की मीट के बाद भी हमने सपोर्ट आते हुए देखा, जिसका मतलब है जो प्रोडक्शन बढ़ा भी है वो, अ, इंपॉर्टेंट नहीं रहा मार्केट के लिए, डिस्काउंट हो चुका है, क्योंकि ओमिक्रॉन के बाद economy ओपन अप हो रही है। लीबिया, कजाकिस्तान, मिडिल ईस्ट, यहाँ से सप्लाई डिस्टर्बेंस और यूरोप और यूएस में जो पोलार वॉर्टेक्स हुआ है ठंड की वजह से सप्लाई डिस्टर्ब है, जिसकी वजह से crude को सपोर्ट मिल रहा है। टेक्निकली अगर हम देखें तो crude की आर एस आई 72 के ऊपर है, जो दर्शाता है ओवरबॉट है। तो बाय ऑन ड्रॉप की रणनीति अपनाइए, इकहत्तर सौ तक के टारगेट रहेंगे। नेचुरल गैस वॉलेटाइल रहेगा, अवॉइड करके चलिए। 340 के नीचे 310 तक के करेक्टिव मूव मिल सकते हैं, बट वॉलेटिलिटी बनी रहेगी। पूरे बेस मेटल में चाइना मार्केट हॉलीडे की वजह से रेंज बाउंड एक्टिविटी थी, बट इन्वेंट्री ड्रॉप और डिमांड इंप्रूवमेंट के चलते प्राइजेस को सपोर्ट मिला है। डॉलर इंडेक्स की गिरावट के चलते भी बेस मेटल को सपोर्ट मिला है। कॉपर पे ध्यान रखिए, 750 पे लेके चलिए 765 के टारगेट के लिए।
जिंक ज़्यादा स्ट्रॉन्ग लग रहा है बट 300 का लेवल तोड़ना काफ़ी इंपॉर्टेंट है। निकल पूरे बेस मेटल में सबसे साउंड दिखाई दे रहा है। 1740 के ऊपर 1800 1850 के लेवल अगले हफ्ते में हम देख पाएंगे। वहीं एल्यूमिनियम लेड की अगर बात करें तो प्राइजेस साइडवे रहेंगे। 250 के लिए एल्यूमिनियम, जबकि लेड में थोड़ा पुल बैक अगर मिलता है 183 के करीब या 182 के करीब, वहां पे हम लेके चल सकते हैं 188 से 189 के टारगेट। ओवरऑल बेस मेटल में बाय ऑन ड्रॉप, एनर्जी में कॉशियस रहिए, सोने में रेंज बाउंड है बट ब्रेकआउट का वेट कर सकते हैं। धन्यवाद।